हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बिहार की बहुत ही फेमस हरे मटर की घुघरी। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल दिया है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए, हम इसमें एक चम्मच भर के जीरा डालेंगे। जीरा को अच्छे से फूटने देंगे। इसके बाद इसमें एक चम्मच भर के राई डालेंगे। जैसे ही दोनों अच्छे से भून जाए, हम इसमें सात से आठ कटी हुई बारीक लहसुन डालेंगे, एक प्याज, तीन हरी मिर्च, इसे भी हमें भून लेना है। इसी में मैंने यहाँ पर सूखी हुई मीठा नीम की पत्तियाँ डाली है। अगर आपके पास ताज़ी है तो आप वो डालिए, और भी ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आएगा उसका। अब प्याज को हमें ट्रांसपेरेंट होते तक भून लेना है। अब यहीं पर हम इसमें हींग डाल देंगे दो पिंच, क्योंकि मटर बहुत ज़्यादा गैस करती है तो इसे डालना बहुत ही ज़रूरी है। अब जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से भून जाए, इसमें हम हरे मटर दो कटोरी और एक बारीक कटी हुई आलू डाल देंगे। इन्हें मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक चम्मच धनिया powder, आधा चम्मच लाल मिर्च का powder, एक चम्मच हल्दी powder और स्वाद अनुसार यहाँ पर हम नमक डाल देंगे। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे ढक करके तीन से चार मिनट के लिए हमें पकाना है लो फ्लेम पर। तो तीन से चार मिनट के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। इसमें कटी हुई हरी धनिया की पत्ती डालेंगे। वापस से एक बार चम्मच चला लेंगे। और ये बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाती है। आप इसे बीच बीच में बस चेक करते रहिए, फ्लेम को मीडियम रखिए। और जब तक मटर अच्छे से पक ना जाए तब तक हमें इसे पकाना है। तो ये देखिए लगभग पाँच मिनट के लिए मैंने इसे पका लिया है और लो फ्लेम पर और बीच बीच में मैंने चम्मच चला लिया था इसमें। और अब मटर और आलू अच्छे से पक चुकी है। तो आप मटर ऐसे निकाल लिए और चेक करके देख लीजिए। ये देखिए मटर पक चुकी है। तो तैयार है हमारी हरे मटर की घुघरी। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं और किसी पराठे या रोटी के साथ भी खा सकते हैं। ज़्यादातर बिहार में इसे ऐसे ही खाया जाता नाश्ते के टाइम में और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और हेल्दी तो ये है ही। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, आप सभी को भी ये बहुत ही पसंद आएगी और ये बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाती है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।